दोस्तों नमस्कार। बकरी के बच्चों में अक्सर हम शिकायत देखते हैं, बुखार रहता है और साथ में दस्त होती है। भाई बुखार और दस्त कई बार वायरल होते हैं और वायरल में ये सीसीपीपी में हो सकता है या फिर ये हो सकता है पीपीआर में। लेकिन पीपीआर और सीसीपीपी इतनी खतरनाक बीमारियां हैं कि ये जब फार्म पर होती है तो पूरी बकरियों को अपने आगोश में ले लेती है और छोटे बच्चों की तो मौत भी हो जाती है। तो अगर मान लीजिए पीपीआर और सीसीपीपी हो तो उनको हम अलग पहचान करके इलाज करते हैं और दोनों का ही मैं आपको बता दूं, हमारे रामावत एनिमल ऐप पे दोनों के ही जो कोर्सेज है वो अपलोड हो चुके हैं और आप वहां जा करके कंप्लीट उनका इलाज और मैनेजमेंट और वैक्सीनेशन सारा सब कुछ सीख सकते हैं। बात करते हैं इन बच्चों में जब दस्त और बुखार हो जाए और पीपीआर, सीसीपीपी या कोई भी भारी निमोनिया जैसी बीमारियां नहीं है, बुखार है और दस्त है, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। मैं आज आपको दो दवाएं ऐसी बताने जा रहा हूं जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा में है और आपके माध्यम से पशुपालक भाई को भी पता चल जाएगा कि हमें इसको क्या देना है। देखिए नंबर वन जो इसको देना है, एक सिरप आती है जिसका नाम है फ्लेजिल। जी हाँ, ये जो फ्लेजिल सिरप है ये मेट्रोनिडाजोल की आती है, मेट्रोनिडाजोल की। और ये जो मेट्रोनिडाजोल है ये भाई एंटी बैक्टीरियल भी काम करता है तो एंटी प्रोटोजोल भी काम करता है, तो ये बहुत अच्छा वर्क करेगा, इसको आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। इसके अलावा जो टैबलेट या सिरप दोनों में ही दे सकते हैं। जैसे मेट्रोजिल की अगर हम बात करें तो जो फ्लेजिल सिरप आती है वो आपको एक एक एम एल, पाँच किलो पर एक एक एम एल देनी रहती है। जैसे ये बच्चे हैं तो इनको एक एक दो दो एम एल दे दो, जितने में काम चल जाता है। दस किलो का है तो चार चार एम एल दे दीजिए। तो इस तरीके से हम फ्लेजिल सिरप को सुबह और शाम दे करके और ठीक कर लेते हैं। अब साथ में हमें ओजेड की टैबलेट देनी पड़ती है या ओजेड की सिरप देनी पड़ती है। बच्चों में ओजेड जो ऑफ्लोक्सासिन और निडाजोल है, वो ओजेड जो है वो टैबलेट का रिजल्ट भाई बहुत ही अच्छा है। ये सात सौ एम जी की टैबलेट हमें मार्केट में मिलती है, अगर पशुओं की अलग से मिल जाए अच्छी बात है, नहीं तो जो ह्यूमन में आती है ना सात सौ एम जी वाली, उसी को इस्तेमाल किया जा सकता है। और बीस किलो यानी पंद्रह से बीस किलो पर एक टैबलेट दी जाती है। तो जो छोटे बच्चे हैं उनको आधी आधी टैबलेट सुबह शाम दे करके इनका जो दस्त और बुखार दोनों साथ हुए हैं इन दोनों को ठीक किया जा सकता है। इसके अलावा कई बार क्या होता है कि छोटे बच्चों में हम इंजेक्शन लगाने से परहेज़ करते हैं और बुखार मान लीजिए इस थेरेपी से नहीं टूटता तो साथ में हमें एक सिरप और देनी पड़ती है जिसका नाम है कालपोल सिरप। जी हाँ, ये जो कालपोल सिरप है ना, ये भी बहुत अच्छा वर्क करती है। कालपोल हालांकि पैरासीटामोल की आती है, बुखार में काम करती है, जितनी हम मेट्रोजिल देंगे उतनी ही कालपोल साथ में मिला करके देते हैं और इन तीनों का कॉम्बिनेशन वाकई शानदार काम करेगा। लेकिन जो भी दवा आप बच्चों को दे रहे हैं नज़दीकी वैट की सलाह से दीजिएगा, क्योंकि अलग-अलग एरिया में अलग-अलग मेडिसिन का प्रभाव जो है वो कई बार, हालांकि नॉर्मली तो जनरल बातें होती है, लेकिन कई बार जो है वो कई चीज़ों के साइड इफ़ेक्ट्स भी आपके एरिया में हो सकते हैं। तो नज़दीकी वैट की सलाह से आप इन तीनों को दीजिए और फिर देखिए कमाल।